हेलो फ्रेंड्स, सीताराम, जय बागेश्वर धाम की। जी हाँ, आप कैसे हो? अच्छे हो प्रार्थना करते हैं भगवान से। अब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ Devendra Shastri Ji के बारे में। जी हाँ, जो रहने वाले हैं गड़ा गांव के, जहाँ लगता है बागेश्वर धाम में लगता है इनका दिव्य दरबार। जी हाँ, और ये आज इनके रूप पे जाते हैं। देखिए कितने ग्रीन कलर के उन्होंने वस्त्र पहन रखे हैं, बालाजी की कंठ धारण कर रखी है और पीला पटका सब पहना रहे हैं, सबको सम्मान कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, कथा बहुत अद्भुत है और कथा बहुत अच्छी चल रही है और सभी भक्त छोटे से बड़ा तक, बुजुर्ग से सभी आए हैं इनकी कथा सुनने और इनकी से मिलने बहुत बहुत दूर के आते हैं, बहुत ही किसी को नहीं मिल पाते तो ये वीडियो के माध्यम से सभी को बोल देते हैं। और देखिए पब्लिक तो बहुत ही बिकट आती है इनके, इसमें छोटा मोटा पंडाल भी छोटा पड़ जाता है इनसे। और इनके पब्लिक कम से कम लाखों नहीं करोड़ों नहीं सुनामी की सुनामी आती है पूरी सुनने, क्योंकि इनकी कथा में एक तो नटखट भी बहुत है, हंसाते भी मुस्कुराते भी बहुत क्यूट लगते हैं, हंसाते भी हैं पब्लिक को। और दूसरी बात इनकी कथा बड़ी आनंद आता है और बहुत ही अच्छा दरबार लगा हुआ है इनका, बहुत मंच इतना सुंदर लग रहा है। देखिए रेड कलर का फ्लावर देख के इनको सपोर्ट करा जा रहा है, सम्मान किया जा रहा है। और महाराज जी भी पीला पटका पहना रहे हैं सबको, भक्त को। कितना मासूम सा क्यूट सा बच्चा बैठा है इनकी गोदी में, जो बहुत ही अच्छा है, बहुत क्यूट लग रहा है। और देखिए हनुमान जी का सोटा जी हाथ में है इनके, और फिर कोई गुलाब दे के इनको खुश कर रहा है, कोई बहुत ही आनंद आ रहा है। बच्चा कितना मुस्कुरा रहा है इनकी गोदी में, खुद भी मुस्कुरा रहे हैं। और एक इनका एक तो स्वभाव भी बहुत प्यारा है और खुद भी सुंदर है। मस्तक पे कैसे चंदन लगा रखा है और पटका डाल रखा है और ग्रीन कलर के वस्त्र पहन रखे हैं। और दूसरी बात इनका स्वभाव भी बहुत प्यारा है, क्योंकि कन्या विवाह करवाते हैं ये, जिसके माता पिता नहीं होते, खूब रस्मों के अनुसार और दहेज में गाड़ी वाड़ी सभी देते हैं। बहुत ही धूमधाम से विवाह होता है और वो कन्या है अपने पुत्री के सम्मान करते हैं अच्छे धूमधाम से। और दूसरी बात यह है दिव्य दरबार भी लगाते हैं, जो आजकल दुनिया में हर कोई दुखी है तो अपनी अपनी परेशानियां लेके इनके दरबार में जाता है और उनकी अर्जी बालाजी में अर्जी बनती है और उनके विपदाओं का समाधान होता है और बहुत ही अच्छा दुखी हो तो का दुख कटता है तो बहुत ही आनंद आता है और बहुत ही खुश होते हैं। और देखिए कैसे पब्लिक भागवत जी की आरती उतार रही है और कितने मुस्कुरा के सब आगे हाथ जोड़ के सम्मान कर रहे हैं। और देखिए बहुत ही थोड़े से शरारती भी हैं, <laughs> कैसे करते हैं ये, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। सारी माएँ बहनें बहुत अच्छे से हाथ जोड़ के खड़ी हैं और कितना पब्लिक का बहुत बड़ा दरबार है ये। और देखिए भागवत जी का यही दृश्य बहुत अद्भुत लग रहा है और बस इतना ही कहना चाहिए, इन पे बालाजी की बहुत कृपा है और हम सबकी दुआएं इनको लगे और हम यही प्रार्थना करेंगे बालाजी की कृपा खूब बरसी रहे इन पे। और ये एक तो बहुत ही अच्छा लगता है इनका स्वभाव, लकड़ी के बाती का पहन रखी है इन्होंने और वस्त्र इनके ग्रीन के कलर के हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।